omshanti. उनतीस मार्च के ईश्वर दान में आप सबका स्वागत है। परमपिता परमात्मा चाहते हैं कि हम हर शक्ति को सही समय पर सही व्यक्ति के सामने सही सर्कमस्टेंस में इस्तेमाल करें और फिर इनका अनुभव लें और उसके बाद में हम अपने आप को अथॉरिटी बनाएं, मास्टर अथॉरिटी, ताकि अथॉरिटी तभी आती है जब हमें पता होता है कि किस चीज़ को किस समय कहाँ पर कैसे यूज़ करना है। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं अथॉरिटी बन समय पर सर्वशक्तियों को कार्य में लगाने वाले मास्टर सर्वशक्तिवान भवा। सर्वशक्तिवान बाप द्वारा जो सर्वशक्तियां प्राप्त हैं वह जैसी परिस्थिति, जैसा समय और जिस विधि से आप कार्य में लगाने चाहो वैसे ही रूप से यह शक्तियां आपके सहयोगी बन सकती हैं। जैसी परिस्थिति, और परिस्थिति में हमें देखना है कि इस समय मुझे बोलना है कि नहीं बोलना है, कि चुप रहना है, कि मुझे फेस करना है, कि मुझे निर्णय क्या लेना है, मुझे परखना है, क्या करना है, ये सारी चीज़ें आ जाती परिस्थिति में। जैसा समय, जो समय चल रहा है, इस समय पर मुझे किस तरीके से बिहेव करना है, किस तरीके से रिएक्ट करना है। जिस विधि से आप कार्य में लगाने चाहो वैसे ही रूप से ये शक्तियां आपके सहयोगी बन सकती हैं। इन शक्तियों को व प्रभु वरदान को जिस रूप में चाहो वह रूप धारण कर सकती हैं। कैसे कैसे रूप? अभी अभी शीतलता के रूप में, मतलब कि कोई सिचुएशन आई जहाँ पर हमने शक्ति को इस्तेमाल किया, हमने वहाँ पर सहन शक्ति को इस्तेमाल किया, अपने आप को शीतल बनाया। अंदर से हमें उत्तेजना आ रही है, हमें गुस्सा आ रहा है, क्रोध आ रहा है, सब कुछ आ रहा है हमें अभी अभी जलाने के रूप में, तो हमने क्या किया, सहन शक्ति को इस्तेमाल किया, अपने आप को शीतल भी बनाया और अपने अंदर की कमी कमजोरियों को भी जलाया। मतलब कि जहाँ पर नॉर्मली आप अगर किसी से क्रोधित हो जाओगे, किसी से बदला लोगे या किसी के बारे में गलत फहमियाँ फैलाओगे, आप वो नेगेटिविटी जो आपके अंदर है या हमारे अंदर है, वो सारी चीज़ों को परमात्मा क्या कहते हैं, उस समय आप इन शक्ति को इस्तेमाल करके निर्णय शक्ति, परखने की शक्ति, सहन करने की शक्ति, सामना करने की शक्ति, अपने अंदर की जो उत्तेजना आ रही है उसको सामना करना। लोग उसको सामना नहीं करते हैं, उसको निकाल देते हैं। उत्तेजना आई, क्रोध आया, बोल दिया, लेकिन हम क्या करना है, हमें उसका सामना करना है, अपने अंदर की कमी कमजोरी को सामना करना है, उनको चुप होने के लिए बोलना है। सिर्फ समय पर कार्य में लगाने की अथॉरिटी बनो। और ये अनुभव से आता है जब हम गलतियाँ करते हैं और जब हम सीखते हैं तब हमें पता चलता है कि कहाँ पर किस चीज़ को इस्तेमाल करना चाहिए। यह सर्वशक्तियाँ तो आप मास्टर सर्वशक्तिवान की सेवाधारी हैं। इसी से हम सक्सेसफुल बनते हैं लाइफ में, आगे बढ़ते हैं, सीखते हैं, वाइज बनते हैं, बुद्धिमानी बनते हैं, अकलमंद बनते हैं, समझदार बनते हैं, जो भी आप शब्द देना चाहें, और मास्टर सर्वशक्तिवान बनते हैं परमात्मा के शब्दों में। omshanti.